बागपत में एक कार में अचानक से आग लगी देखते ही देखते पूरी कार जलकर खाक हो गए हादिसे में कार सवार दिल्ली पुलिस का सिपाही और उसका साती गंभी रूप से जुलस गया है जिनको ग्रामिनों ने कड़ी मशकत के बाद कार से निकाला और अस्पताल में भलती कराया है ग्रामिनों के माने तो मौके पर दमकल विभाग और पुलिस को सूचना दी गई लेकिन इसके बाब जूद घंटों बाद दोनों घटने स्थर पर पहुंचे तब तक कार जलकर खाक हो चुकी थी मामला कोतवारी थानक्षेत के दिल्ली सहारनपूर हाइवी का है